इंदौर से नेक्स्ट कॉलर हैं बद्री सिंह, स्वागत है आपका।
हाँ धन्यवाद मैडम।
बताइए, प्रश्न करिए।
ये हकीम साहब नमस्कार।
जी जय हिंद, आदाब।
हाँ कैसे दवा चल रही है आपके पास में से गोंद मोरिंगा वाली?
हम्म।
हम्म
और मेरी पत्नी को तबीयत जरा खराब है, जरा क्या बहुत ही ज़्यादा है वैसे, उसको घुटने में दर्द पहले से ही था।
हम्म।
हम्म
और जिसके बाद में उनको लकवा आ गया।
हम्म।
हम्म।
तो उसके अंदर वो ब्लड प्रेशर भी बढ़ा और शक्कर भी है उनको, तो उनके लिए क्या करना है?
अच्छा देखिए, इसी से मैं डरता हूँ कि व्यूवर्स इस बात को समझ लें कि 40-45 के बाद कभी भी लकवा हो सकता है, फालिज हो सकता है, पैरालिसिस जिसे कहते हैं, और इससे आदमी टूट जाता है, अंदर से टूट जाता है। तो जिनकी भी ऐसी उम्र है 45 साल या उससे ज़्यादा, वो अपना खून को पतला करने के लिए दवा लिया करें, कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए दवा लिया करें। और बहुत अच्छा नुस्खा मैं एक बताता हूँ और कहता हूँ कि आपको अगर रोग नहीं भी है तो लिख ज़रूर लें, पता नहीं कल मैं बताने वाला रहूँ ना रहूँ, आपके पास लिखा होगा तो ये रोग घर घर में पहुँच रहा है। और ये नुस्खा इतना अच्छा है, दुनिया का माना हुआ नुस्खा है। ये जब हार्ट के ऑपरेशन नहीं हुआ करते थे, सर्जरी नहीं हुआ करती थी, ये उस वक्त का नुस्खा है। और ये तमाम हकीमों और वैद्यों ने इस पर मोहर लगाई है। तो लिख लीजिए, अपनी पत्नी के लिए आप खुद तैयार करें ये नुस्खा, और फिजियोथेरेपी ज़रूर करें, उनकी एक्सरसाइज ज़रूर करते रहें। और ली, लीमू जो नींबू जिसे कहते हैं, उसका रस एक लीटर निकाल लें, नींबू का रस एक लीटर, लहसुन का रस एक लीटर और अदरक का रस एक लीटर, ये तीन लीटर हो गया। एक लीटर जैतून का सिरका ले लें और इनको मिक्स कर दें। ये दवा हो गई पाँच महीने की। अक्सर इसमें लोग को फ़ायदा हो जाता है, ज़रूरत पड़े तो और भी बना सकते हैं। तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच दोपहर, तीन चम्मच शाम, खाने के बाद इन्हें पिला दिया करिए। ज़रा तेज़ होता है, लेकिन ये उस कोलेस्ट्रॉल को ढूंढ ढूंढ कर निकालता है जो हमारे दिमाग की किसी रग में फंस गया है, जिसकी वजह से लकवा हो गया है। ये कोलेस्ट्रॉल का दुश्मन है। अगर चर्बी हमारे दिल की रगों में भर गई है तो उसको भी साफ़ कर देता है।
हार्ट ब्लॉकेज जिसको कहते हैं, जिसके, जिसकी वजह से सर्जरी होती है, उसको भी साफ़ करता है। मेरा तजर्बे का, मेरा अनुभव है, ये हर घर में होना चाहिए, चाहे मरीज़ हो या ना हो। और 45 साल के बाद ज़रूर पी लिया करें। ये एक तोहफ़ा है कुदरत की तरफ से, आप इन्हें दीजिए और धीरे धीरे उनको फ़ायदा मुमकिन है।